संगीत सब्र और समर्पण से आता है। तो इसके बारे में आज हम जानना चाहेंगे कि सब्र क्या है और समर्पण क्या है और संगीत में वो कैसे उपयोगी है। सब्र आप जानते हैं धैर्य को कहते हैं, Patience को। समर्पण आपका devotion है ना, आपका सबमिशन है ना, गुरु के प्रति, इस सब्जेक्ट के प्रति कितना होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, आज वो हम जानेंगे। आपको एक लेसन दे दिया गया है और बोला है इसको सौ बार बजाना है, इस एक अलंकार को सौ बार बजाना है, तो सौ सुन के ही हमारे कान खड़े हो जाते हैं। मैंने कहा सौ बार कैसे बजा सकते हैं इसको, दस बार बजाएंगे आप बोर हो जाएंगे। अपने गुरु के ऊपर पूरा यकीन रखिए, पूरा भरोसा रखिए, वो जो कहते हैं उसको फॉलो कीजिए। मैं ये नहीं कहता हूँ अंधभक्त बनिए, ये बिल्कुल नहीं कहूँगा। किसी भी इंसान का अंधभक्त नहीं बनना चाहिए, किसी चीज़ का अंधभक्त नहीं बनना चाहिए। बट वो जो चीज़ें बता रहे हैं, हो सकता है शुरुआती स्टेज में, हो सकता है आपके समझने के परे हों, इसीलिए वो ज़्यादा डिटेल में नहीं समझा रहे हैं। तो तब तक कुछ रटंत, कुछ जैसा वो कह रहे हैं उस लकीर के फ़कीर बन के देख लीजिए।
घर बैठे निशुल्क संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
रियाज ऐप एक बेहतरीन मोबाइल एप्लीकेशन जिससे घर बैठे आप हिंदुस्तानी, कर्नाटक और बॉलीवुड संगीत सीख सकते हैं। तो Coupon Code और लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जिससे कि आपको बेनिफिट ये होगा कि एस पी डब्ल्यू के Coupon Code से टेन परसेंट आपको डिस्काउंट मिलता है। तो इसमें हर प्रकार का संगीत आपको देखने को मिलेगा, सीखने को मिलेगा। तो डाउनलोड कीजिए ये एप्लीकेशन और घर बैठे सीखिए संगीत रियाज ऐप से।
ध प रे ग रे नि ध नि रे ग म ध नि सा ए रि आ।
गली गली मेरी याद बिछी है, गली गली मेरी याद बिछी है, प्यारे रास्ता देख के चल, गली गली मेरी याद बिछी है। नमस्कार, मैं हूं Master Nishad और आप सभी देख रहे हैं Sangeet Pravah World का यूट्यूब चैनल। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आ, हमारे इस चैनल पे शास्त्रीय संगीत को प्रमोट किया जाता है, उसी को सिखाया जाता है। तो आज मैं सीखने से रिलेटेड तो एक बात कहूँगा ही सही, but to be more particular मैं संगीत सीखने के बारे में एक छोटा सा मेरा एक तजर्बा, एक एक्सपीरियंस uh, आप सभी से शेयर करना चाहूँगा। जैसा कि आप टाइटल और थंबनेल से देख चुके होंगे, जो चीज़ एक कोट मैंने दिया है कि संगीत सब्र और समर्पण से आता है। तो इसके बारे में आज हम जानना चाहेंगे कि सब्र क्या है और समर्पण क्या है और संगीत में वो कैसे उपयोगी है। सब्र आप जानते हैं धैर्य को कहते हैं, Patience को। समर्पण आपका devotion है ना, आपका सबमिशन है ना, गुरु के प्रति, इस सब्जेक्ट के प्रति कितना होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, आज वो हम जानेंगे, उस पर चर्चा करेंगे।
इस टॉपिक पर तो हम पहले भी बात कर चुके हैं कि लोग पूछते हैं संगीत कितने दिनों में आ जाएगा, है ना, कि कितने टाइम की बात होती है, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को लगता है कि संगीत में क्या करना है, चार गाने ही तो याद करने हैं और उन चार गानों को याद करने में गाने में कितना वक्त लगता है, है ना। समर वेकेशन क्लासेस ज्वाइन करा देते हैं हम बच्चों को कि शौक के आप बच्चों को सिखा दीजिए, दो तीन महीने में हो जाना, ये तो कौन सा बड़ा विषय है, चार गाने ही तो गाने हैं, करना ही क्या होता है। लेकिन लोग ये भूल जाते हैं कि ये कितना बड़ा ग्रामर है, कितना बड़ा सब्जेक्ट है, इतना वास्ट सिलेबस इसका भी है। इसके अंदर जो चीज़ें हैं बहुत बारीक चीज़ें हैं और ऐसी गहराई है उसमें जो आप पढ़ के हासिल नहीं कर सकते, जिनके लिए तजर्बा चाहिए, समर्पण चाहिए। हम यहाँ पर एडमिशन कराते हैं एक साल का, आप सभी जानते हैं इस चीज़ को। तो अब एक साल जब स्टूडेंट यहाँ रहते हैं उसमें भी उनको लगता है कि सब्र नहीं है उनमें, उनको भी लगता है कि यार साल भर हो गया कुछ आया नहीं, है ना, कि महीना भर हो गया, दो महीना, छः महीना हो गया, कुछ आया नहीं। ये मैंने हमेशा से कहा है कि शास्त्रीय संगीत में रिजल्ट हमेशा लेट मिलता है, क्योंकि इसमें जो आप एक्सरसाइजेस कर रहे हैं वो प्रेजेंटेशन तो है नहीं, है ना, उनका आप उनकी नुमाइश नहीं कर सकते, उनको प्रेजेंट नहीं कर सकते के सामने। अगर मैंने आपको बोला है ताल गिनिए बैठ के, अगर आपसे कोई पूछता है आप संगीत सीखते हैं, चलिए कुछ बताइए, तो आप उनके सामने ताल नहीं गिन के बता सकते। ताल गिन के बताना is an exercise, है ना। जब आप जिमिंग करते हैं, जिमिंग में वो एक्सरसाइजेज हैं, आपको कहीं जब शो, शो करना है, जब उस बॉडी का यूज़ करना है, तो आप क्या करेंगे, तब आप किसी को लड़ेंगे या कोई वेट उठाएंगे तो पता चलेगा हाँ भाई ये जिमिंग करता है। आप उसके सामने डंबल उठा के नहीं दिखाएंगे उसे, है ना। डंबल उठाना is an exercise and उस एक्सरसाइज का एप्लीकेशन कहाँ पे होता है वो बात की चीज़ है। तो ये एक चीज़ है जो आप लोगों को समझना चाहिए। अब मैं सब्र और समर्पण पर ज़्यादा बात करूँगा, क्योंकि हम बड़े बड़े कलाकारों की कहानियाँ सुनते हैं, बड़े बड़े कलाकारों के इंटरव्यूज़ सुनते हैं, तो हमें पता चलता है ग़ुलाम अली खान साहब गज़ल के बेताज बादशाह कहलाते हैं, लेकिन लोग ये नहीं जानते कि वो अपने गुरुजी के पास बारह साल तक रहे। अगर आप उनके बारे में जानें तो लोग सोचेंगे बारह साल, बारह साल एक विषय को देना, वो भी सिर्फ सीखने के लिए, उसके बाद उसमें आप कुछ अर्निंग कर रहे हैं, इतना सब्र, इतना धैर्य है। आपको एक लेसन दे दिया गया है और बोला है इसको सौ बार बजाना है, इस एक अलंकार को सौ बार बजाना है, तो सौ सुन के ही हमारे कान खड़े हो जाते हैं। मैंने कहा सौ बार कैसे बजा सकते हैं इसको, दस बार बजाएंगे आप बोर हो जाएंगे। तो ये जो बोरियत है, जो बोर्डम हमें होता है, वो सब्र के आड़े आता है। हमको लगता है कि यार जल्दी आगे कुछ बताओ ना, नेक्स्ट क्या है, अगला क्या है, पर अगले से अगले स्टेप पर नहीं जाया जाता है, है ना। अगले स्टेप पर, अगले दर्जे पर जाने के लिए आपको पिछले को अच्छे से करना पड़ता है और उसके लिए बहुत सब्र चाहिए। समर्पण, जैसा कि मैं कह रहा हूं, अपने गुरु के प्रति और इस सब्जेक्ट के प्रति। उम्मीदें इतनी नहीं लगानी है आपको कि कब आ जाएगा, कैसे आ जाएगा, नहीं, सिर्फ सीखना है और समर्पण लगाना है। नाउम्मीदी यानी होपलेसनेस की वाली नाउम्मीदी नहीं कह रहा हूँ कि एकदम ही कि नहीं ही आएगा, नहीं नहीं नहीं, वो नहीं। उम्मीद रहती है हमें रिजल्ट्स की, उम्मीद रहती है हमें कि यार ये आ जाएगा, वो आ जाएगा, ये आ जाएगा, वो आ जाएगा, नहीं, ये सारी चीज़ें आप नहीं, अपेक्षाएं हम रख लेते हैं कि ये आ जाएगा, वो आ जाएगा। तो बिना अपेक्षा के सीखना चाहिए, है ना, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है संगीत में, एटलीस्ट मैंने जहाँ तक समझा है। वैसे तो आ, हर विषय में ज़रूरी है, है ना। अपेक्षाएं अगर आपने पाल ली हैं तो अपेक्षाएं पूरी नहीं होती हैं, फिर आपकी जो एक्सपेक्टेशन है, है ना, अगर उसका इंग्लिश इंग्लिश ट्रांसलेशन हम करें तो एक्सपेक्टेशंस, है ना, जिसको हम कहते हैं अपेक्षाएं, है ना, उम्मीद तो होप हो जाती है। तो आपको अपेक्षाएं नहीं रखनी होती सीखते समय इतनी कि यार ये कर लिया अब तो ये आ जाना चाहिए था, अब तक तो गले में ये हरकतें आ जानी चाहिए थी, अब तक तो ये खटके आ जाने चाहिए थे, हमारी गायकी ऐसी हो जानी चाहिए थी, नहीं हुई। तो ये अपेक्षाएं साइड में रखें। फिर अपना दिमाग जो दौड़ाते हैं हम सीखते समय वो थोड़ा कम करें, है ना, कि क्योंकि क्या होता है, अपेक्षाएं अगर हम रखते हैं तो हमारे दिमाग में एक अलग इमेज होती है कि यार ऐसे सीखते हैं फिर ये होता है फिर ये होता है, और एक्चुअल में तो वैसा होता नहीं है। तो फिर क्या होता है, बिना जब एक्सपेक्टेशंस आपकी हाई पहुंच जाती है और जब उस अकॉर्डिंग आपको रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं तो आप होपलेस हो जाते हैं। फिर आपको लगता है यार कुछ भी नहीं होने वाला, छोड़ो यार, है ना, और फिर काम होगा क्या, है ना। तो अपेक्षाएं नहीं रखेंगे तो नाउम्मीदी आएगी ही नहीं, है ना, और नाउम्मीदी नहीं आएगी तो कम से कम काम करने का जो निश्चय आपने किया था कि करना है, जो दृढ़ निश्चय किया था, वो कभी ढीला नहीं पड़ेगा, है ना। तो बस काम करना है और सोचना नहीं। जैसे सब कहते हैं कि आ, कर्म कर फल की चिंता मत कर, लेकिन कोई इसको अप्लाई नहीं कर पाता, बहुत मुश्किल चीज़ है ये, बिना फल की चिंता करे कर्म करना। मैं नहीं समझता कि आमजन इस चीज़ को अप्लाई कर पाएंगे अपनी ज़िंदगी में, है ना, क्योंकि फल तो हमें चाहिए ही चाहिए होता है। हम चार अलंकार बजा रहे हैं उसके बाद हमें चाहिए कि यार हाथ तेज हो जाना चाहिए, जबकि नहीं होता है उससे। सालों साल आपको इस विषय में देने पड़ते हैं, लोगों को जिंदगियां लगती हैं। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं कि संगीत से अगर ज़िंदगी बनानी है तो संगीत को ज़िंदगी बनाना पड़ता है, है ना, उस विषय को जीना पड़ता है। You have to live that subject, you don't have to learn that subject, है ना। जैसे कि मैं आप सबसे ये एक्सपीरियंस हमेशा शेयर करता हूँ कि जैसे आ, मेरी पहली इंग्लिश लिटरेचर की क्लास थी हमारे कॉलेज में, तो फर्स्ट डे ही हमारे सर ने हमसे पूछा कि यहाँ क्या करने आए हो तुम। तो कोई कहता है पढ़ने आए हैं, कोई कहता है कॉलेज करने आए हैं, है ना। तो भाई किसी ने बोला इंग्लिश लिटरेचर पढ़ने आए हैं, थोड़ा और स्पेसिफिक कर दिया कि भाई इंग्लिश लिटरेचर पढ़ने आए हैं। तो उसी बात पे हमें सर ने टोका कि आज तो कह दिया है, आज के बाद कहना मत कि तुम इंग्लिश लिटरेचर पढ़ने आए हो, आज से गांठ बांध लो कि तुम इंग्लिश लिटरेचर जीने आए हो, यहाँ जीने आए हो तुम, you have to live literature. तो वही चीज़ है, अगर आप अपना सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, सीख रहे हो, तो वो पढ़ पढ़ पढ़ने सीखने में ही तक रह जाओगे। जब उसको जीना शुरू कर दोगे उस दिन समझ लेना वो सब्जेक्ट आपका हो गया, आप उस सब्जेक्ट के हो गए, है ना, तब जाके वो विषय आता है। और संगीत ऐसा ही विषय है, कला है, कोई भी कला आप अगर सीखते हो तो कला ऐसी ही है, उसमें जीवन देना पड़ता है, घंटों उसी में मग्न रहना पड़ता है, और ये धीरे धीरे आता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि पहले दिन से आपको हो जाएगा, नहीं, बट ऑफकोर्स उतना इंटरेस्ट नहीं डेवलप होता है। स्लोली एंड ग्रेजुअली आपका इंटरेस्ट डेवलप होगा एंड धीरे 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 फिर आप उसमें लीन होते जाएंगे, और जब लीन होते जाएंगे तो फिर वो साधना है, और फिर साधना में अपेक्षाएं नहीं रखी जाती हैं, है ना। अगर आप अपेक्षाएं रख के कि यार मैं इस मंत्र का जाप एक हज़ार आठ बार कर लूँगा तो मुझे ईश्वर की प्राप्ति हो ही जाएगी, ऐसा नहीं होता है, है ना। वो अपेक्षाएं अगर आपने रख ली और फिर आप साधना कर रहे हो तो उस साधना का मोल बिल्कुल नहीं है, आपको उसका रिजल्ट ही नहीं मिलेगा, है ना। तो वो चीज़ें, ये कुछ चीज़ें हैं जिनका आप ख्याल रखिए।
और फिर सीखिए संगीत को, है ना। सब्र और समर्पण से सीखिए, अपने गुरु के ऊपर पूरा यकीन रखिए, पूरा भरोसा रखिए, वो जो कहते हैं उसको फॉलो कीजिए। मैं ये नहीं कहता हूँ अंधभक्त बनिए, ये बिल्कुल नहीं कहूँगा। किसी भी इंसान का अंधभक्त नहीं बनना चाहिए, किसी चीज़ का अंधभक्त नहीं बनना चाहिए। बट वो जो चीज़ें बता रहे हैं, हो सकता है शुरुआती स्टेज में, हो सकता है आपके समझने के परे हों, इसीलिए वो ज़्यादा डिटेल में नहीं समझा रहे हैं। तो तब तक कुछ रटंत, कुछ जैसा वो कह रहे हैं उस लकीर के फ़कीर बन के देख लीजिए। फिर जिस दिन आप में थोड़ा ज्ञान हो जाएगा, अपने आप आप डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे कि ये सही है, ये गलत है, है ना। वो जो तर्क लगाने वाली जो स्टेज है वो थोड़े टाइम बाद आती है, इस चीज़ का ख्याल रखें। सीखते समय नहीं, सीखने के थोड़े टाइम बाद आती है, तब आप तर्क कर सकते हैं और ऐसे तर्क करेंगे जो डिस्कशन लायक होंगे, वरना वो कुतर्क होंगे। स्टार्टिंग में ही आपने बोल दिया, अच्छा आप ये तो बता रहे हो पर ये मैं क्यों करूं, इससे क्या हो जाएगा, है ना। ये जो सवाल है ये सीखने के थोड़े टाइम बाद आने चाहिए, आने चाहिए, बिल्कुल आने चाहिए, पर बाद में आने चाहिए, ठीक है। तो सब्र और समर्पण रखिए और संगीत सीखिए, ठीक है। ऐसे ही देखते रहें Sangeet Pravah World के videos and like comment share करें इस वीडियो को। धन्यवाद।